हेलो, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है स्टैंडर्ड नाइन्थ के इस नए लेक्चर में। Mathematics के exercise 1.3 चैप्टर फर्स्ट चैप्टर का exercise 1.3 का लास्ट क्वेश्चन है ये, इसे आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे। हमें करना क्या है, देखें, हमें इन गिवन नंबर्स जो हैं इनमें से कौन rational number है और कौन irrational number है ये हमें पता करके बताना है। देखिए, हमने इससे पहले ही देखा कि rational number और irrational number में डिफरेंस क्या है, दोनों real numbers हैं और इनमें डिफरेंस क्या होता है कि जो rational number होते हैं, जो rational numbers होते हैं इन्हें हम दो integers p और q, दो integers के रेशियो के तौर में रिप्रेजेंट कर सकते हैं जहां पर q की ज़ीरो ना हो। लेकिन जिसे हम इस तरह के दो integers के रेशियो में या फ्रैक्शन के तौर पर रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं वो सारे irrational numbers होते हैं। चलिए यहाँ आसान चीज़ से शुरू करते हैं। सबसे पहले तो question number थ्री को देखते हैं। थ्री हमें क्या बता रहा है? question number थ्री जो है ये हमें एक नंबर दे रहा है 0.3796। क्या हम इसे दो integers के फ्रैक्शन के तौर पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं? चलिए देखते हैं, ये बहुत ही आसान है। अगर हम 3796 को डिवाइड कर देते हैं 10,000 से, यहाँ पर देखिए 10,000 से हम डिवाइड कर रहे हैं, चार जीरोज है यहाँ पर, तो डेसिमल पॉइंट शिफ्ट करेगा एक दो तीन चार, पॉइंट थ्री सेवन नाइन सिक्स बनेगा ये, जो कि यहाँ पर रिप्रेजेंटेड है। तो इस तरह से हम इस नंबर को, इस नंबर को दो integers के फ्रैक्शन के तौर पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और कुछ चीज़ें मैं आपको बता दूं, देखिए यहाँ पर डेसिमल पॉइंट के बाद डिजिट जो है सिर्फ चार डिजिट्स है, उसके बाद और डिजिट है ही नहीं। तो यहाँ पर जो है ये टर्मिनेट कर रहा है, इसे टर्मिनेटिंग नंबर कहा जाता है, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन कहा जाता है। तो जहाँ जहाँ आपको टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन मिले, मतलब कि इसके बाद और कोई डिजिट है नहीं, तो ऐसे सिचुएशन में हम ये बड़े आसानी से कह सकते हैं कि ये rational number है। rational number, कोई भी टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन हो वो rational number ही होता है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number फोर। यहां पर देखिए ये जो है सेवन पॉइंट, मैं एक बार यहां पर लिख दूं, ये क्या है, ये है सेवन पॉइंट फोर सेवन एट और फिर से फोर सेवन एट, मतलब फोर सेवन एट जो है ये रेकर कर रहा है, ये बार बार अपीयर होगा। इसके बाद फिर से फोर सेवन एट, फिर फोर सेवन एट आएगा, फिर फोर सेवन एट आएगा, तो यही फोर सेवन एट रेकर करेगा। हमने पिछले एक वीडियो में ये देखा था कि इसे भी हम दो integers के रेशियो में रिप्रेजेंट कर सकते हैं।
थोड़ा सा रिवीजन कर ले। इसे हम इसे हम क्या कहेंगे, इसे जब हम p डिवाइडेड बाय q इस फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे तो ये कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? इसके लिए हम करते क्या है, इस वैल्यू को हम x में असाइन कर लेते हैं। तो x is equal to seven point four seven eight और 478 रेकरिंग। अब हम क्या करेंगे, इसे हम 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे, 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे। ऐसा करने से क्या होगा, देखिए 478 के बाद फिर 478 है, फिर 478 है। जब हम 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये डेसिमल पॉइंट यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा और इसके बाद फिर से 478 478 इस तरह से नंबर्स डिजिट्स है। तो फिर हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जब हम x को 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 1000x, हम जस्ट रिवीजन कर रहे हैं, 1000x, तो ये बन जाएगा 7478 पॉइंट, फिर से 478 है, 478, फिर ये रिपीट करेगा 478 478 478 478। अब हम क्या करते हैं, वन, वन थाउजेंड एक्स से एक्स को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, मतलब दूसरे इक्वेशन से पहले इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। जब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तो होगा क्या, 1000x, ये सब हमने किया था पिछले एक वीडियो में, minus x is equal to this term minus this term. तो डेसिमल पॉइंट के बाद जो 478 रेकरिंग है वो तो कैंसिल हो जाएगा और हमें क्या मिलेगा, 7478 माइनस 7, तो ये बन जाएगा 7471, 7478 से 7 चला गया तो 71 हो जाएगा, ये 1 हो जाएगा इस जगह पे। तो ये हम कह सकते हैं कि nine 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 x is equal to seven four seven one, hence x, x जो कि ये वैल्यू था, एक्स में हमने क्या असाइन किया था, इसी को 7.478 रेकरिंग को असाइन किया था, तो यही x is equal to seven four seven one divided by nine nine nine. आप देख लीजिएगा, ये रिड्यूस भी कर सकता है, I don't know, ये रिड्यूस भी कर सकता है, आप देख लीजिएगा। चलिए मैं इस पे और बात नहीं करूंगा। तो हमने ये देख लिया, भले ही रिड्यूस करे ना करे वो तो बाद की बात है, हमने ये देख लिया कि ये जो है दो इंटीजर्स, ये भी एक इंटीजर है, ये भी एक इंटीजर है, दो इंटीजर्स के फ्रैक्शन रेशियो के तौर पे हम इसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये जो है ये भी rational number है। और ध्यान दें, इस नंबर को, इसे नॉन टर्मिनेटिंग नंबर कहा जाता है, नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग नंबर कहा जाता है। यहाँ पर देखिए डिजिट टर्मिनेट नहीं कर रहा, यहाँ पर डिजिट जो है टर्मिनेट नहीं कर रहा, इसके बाद डिजिट चलता जाएगा 478, फिर 478, फिर 478, फिर 478, ये चलता जाएगा, हमेशा चलता जाएगा, इनफाइनाइट टर्म्स, टर्म्स तक चलता जाएगा। तो इस तरह के नंबर्स को कहा जाता है non terminating, non terminating टर्मिनेटिंग रेकरिंग, ये रेकर कर रहा है, रेकरिंग एक ही चीज़ जो है रेकर कर रहा है। ये फोर सेवन एट का सेट जो है ये रेकर कर रहा है। और ध्यान दें हमेशा नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग भी rational number होता है, तो ये भी rational number है, ये भी rational number है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन फिफ्थ को पकड़ते हैं। चलिए फिफ्थ नंबर देखें, ये आप पाएंगे ये नॉन टर्मिनेटिंग है, इसीलिए डॉट लगा हुआ है। सो डेफिनेटली ये तो नॉन टर्मिनेटिंग हो गया, नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग। क्या ये रेकरिंग है? क्या एक सेट रेकर कर रहा है? चलिए देखते हैं। ये वन ज़ीरो, क्या इसके बाद वन ज़ीरो है? बिल्कुल है, लेकिन उसके बाद भी वन ज़ीरो है क्या? नहीं, ज़ीरो वन है, तो ये तो वन ज़ीरो रेकर नहीं कर रहा। क्या वन ज़ीरो वन रेकर कर रहा? क्या वन ज़ीरो वन बार बार आ रहा? नहीं, ये भी बार बार नहीं आ रहा। कोई भी चीज़ रेकर नहीं कर रहा। देखिए यहाँ पर एक ज़ीरो है, फिर दो ज़ीरो है, फिर तीन ज़ीरो है, फिर चार ज़ीरो है, तो कोई भी चीज़ रिपीट नहीं कर सकता है। सेम सेट ऑफ डिजिट्स बार बार रिपीट नहीं कर रहा। तो ये नॉन टर्मिनेटिंग है, लेकिन रेकरिंग नहीं है। यहाँ पर ये रेकरिंग था फोर सेवन एट, फिर वही फोर सेवन एट, फिर से वही फोर सेवन एट, फिर वही फोर सेवन एट, तो ये रेकर कर रहा था। यहाँ पर ये रेकर नहीं कर रहा। सो ये नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रेकरिंग है। हमेशा याद रखें कि नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रेकरिंग जो है ये irrational number होता है। इसे ना तो ना तो हम इस तरह से और ना ही इस तरह से दो integers के रेशियो में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो अगर हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, p डिवाइडेड बाई q के फॉर्म में नहीं ला सकते हैं, तो ये irrational number है। This is irrational, irrational number. Okay, तो हमने तीन, चार और पाँच देख लिया। अब एक और दो पे आते हैं। अब ये जो पहला क्वेश्चन है स्क्वायर रूट ऑफ 23, याद रखें square root of any number, square root of any number except perfect square, ये होता है irrational number. कहने का मतलब ये है कि स्क्वायर रूट ऑफ टू ये irrational number है, स्क्वायर रूट ऑफ थ्री ये भी irrational number है। इन्हें हमने प्रूव किया था पिछले एक वीडियो में। तो चलिए स्क्वायर रूट ऑफ टू irrational number है, स्क्वायर रूट ऑफ थ्री irrational number है, ये हम प्रूव कर चुके हैं। लेकिन स्क्वायर रूट ऑफ फोर जो है ये irrational number नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि फोर जो है ये टू का स्क्वायर होता है और स्क्वायर रूट ऑफ फोर को हम इसीलिए लिख सकते हैं two plus two as well as minus two. Minus two into minus two भी फोर होता है और plus two into plus two भी फोर होता है। तो स्क्वायर रूट ऑफ फोर is two, plus हो माइनस हो। लेकिन ये जो टू है, चाहे वो पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, ये एक rational number है।
ये irrational number नहीं है। टू को हम टू डिवाइडेड बाई वन कह सकते हैं, टू को हम फोर डिवाइडेड बाई टू कह सकते हैं, टू को ही हम सिक्स डिवाइडेड बाई थ्री कह सकते हैं। सो ये rational number है। तो square root of four, four जो कि एक perfect square है, ये irrational number नहीं होगा, ये rational number होगा। Square root ऑफ फाइव जो है ये irrational number होगा। Square root of six भी, square root of seven भी, square root of eight भी, पर square root of nine नहीं होगा। तो ये चीज़ ध्यान रखें। अब square root of twenty three, twenty three किसी का स्क्वायर नहीं होता है, किसी, किसी मुझे कहना चाहिए किसी, अ, होल नंबर का स्क्वायर नहीं होता, किसी integer का स्क्वायर नहीं होता। So that's why it is irrational number, this is irrational, irrational number. अब आते हैं question number टू पे। Question number टू ये कहता है square root of two two five. क्या ये irrational number है? Square root है देखे, लेकिन ध्यान दे ये जो है two two five is a perfect square. Two two five is equal to fifteen into fifteen, fifteen का स्क्वायर है ये। So square root of two two five जो है, square root of two two five is equal to fifteen plus fifteen as well as minus fifteen. तो ये जो है square root of two two five ये irrational number नहीं है, ये रैशनल, rational number है। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अब अगले वीडियो का लिंक आपको यहाँ पर स्क्रीन पे मिल जाएगा। अब जाते जाते मैं आपको बता दूं कि इस पूरे चैप्टर का जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो उम्मीद है कि अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें। Good bye.